असलानेकूम आज हम बहुत हुपचूरा सा एक बैक बनाएंगे उसके लिए देखो इस तरह से मैंने दो पीस लिए हूँ एक साइट में रखेंगे दोनों का मेजरेमेंट सेम है इसके लंबाई लिए हूँ मैंने 11 इंच और इस तरह से इसकी चौड़ाई मैंने लिए हूँ इसे open करेंगे, open करने के बाद इनिशान को थोड़ा सा dark करेंगे, dark करने के बाद यहां से हम 2 इंच पे निशान लगाएंगे, और side में 1 इंच पे निशान लगाएंगे, जो दूसरा हमने निशान लगाएंगे, उससे भी हम 2 इंच पे निशान लगाएंगे, उसके बाद 1 इं इस्तिमाल करके यहां पर भी हम निशान लगाएंगे यह देखो उसे इस तरह से हमें फोल करना यह देखे जो हमारा निशान है इस तरह से फोल करेंगे और यह दूसरे को लेकर उपर की साइड भी और नीचे की साइड भी अब हम इसे इस चीज करने से पहले नीचे गोलाई क शेप देंगे उसके लिए देखो टू इंच पे निशान लगाए हैं हमने एक तरफ और दूसी तरफ भी हमने टू इंच पे निशान लगाए हैं और कॉनर पे वन इंच पे निशान लगाने के बाद इस तरह से उसी के अंदर ही हमें इस तरह से शेप देना है अब यह हमने श चुन के लिए इस तरह से लेकर सबसे पहले हम यह दोनों प्लेट्स स्टीच कर देंगे नीचे और ऊपर की तरफ और इस तरह से हम दोनों स्टीच करके रेडी करेंगे उसके बाद इस तरह से दो पीस लेंगे इसकी लंबाई हमने लिये तिरी इंच और चड़ाई उतनी लें करेंगे इस तरह से स्टीज करेंगे और उपर इस तरह से टॉप स्टीज करेंगे इस तरह से यह देखो हमारा सिलकर रेडी हो गया है यह देखें दोनो हमने इसी तरह से स्टीज कर लिए है और यह स्ट्रेप बनाएंगे इसके लिए दो पीस है इसकी चौड़ाई हमने लिए फोर इंच और इसके लंबाई हमने हमने लिए है sto22 इंच सबसे पहले हम ओपर इस तरह OL करके स्टीज' करेंगे यह दो कोई हमने स्टेप स्टीच करके रेडी कर ली है अब उसके लिए सबसे पहले हम इस पे पोरा इसका जो भी आता है सेंटर पे निशान लगा देंगे यह मैं 6.5 इंच पे निशान लगा रहे हूँ उसके बार 3 इंच पे निशान लगा रहे हूँ दूसरा भी हमने सेम उसी तरह से स्टीच कर लिए है अब हम जिप वाला हिस्सा बनाएंगे उसके लिए दोको इस तरह से मैंने दो पीसे लिए हूँ और दो लाइनिंग वाला पीस लिए हूँ सेम मेजर मेंट है इसकी लंबाई हमने लिए है एक लिए हम इनकी खाल लाइंगे और भी हम इस तरह से रखेंगे लाइनिंग वाला पीस आँ से स्टीच कर लेंगे आँए और साइड में हम टू-इंच पर निशान-ैनें उसके बाद ज्प एक अंदर की तरफ करेंगे जिस तरह से हमने की करना है दूसरा भी सब्सकности कर लाका हैं इस तरह से बाहर हिस्सा सेम होना चाहिए ये देखे और उपर हम टॉप स्टीज करेंगे ये देखे ये सेम दोनों का हिस्सा है अब इसे फोल करेंगे इसके सेंटर पे इस तरह से निशान लगाएंगे और दूसरे पर भी हम इस तरह से निशान लगा देंगे यह देखो इस तरह से यह हमने दोनों पर निशान लगा दिये हैं अब हमारा मेन फैबरिक है बो लेंगे और इस तरह से जो हमने step लगाते हूं सेंटर पर निशान लगाए थे हुसे रख कर दोनों छोइन करेंगे और फिर उसके बाद stitch करेंगे और एक lining वाला piece से बराबर लेंगे वो रखेंगे इस तरह से stitch करेंगे दूसरा भी same उसी तरह से सबसरे पहले पॉर्शन रखेंगे उसके बाद एक लाइनिंग वाला पीस लेंगे इस तरह से स्टीज करेंगे यह दो किस तरह से हमने दोनों स्टीज कर लिए हैं अब इस तरह से टॉप स्टीज करेंगे और साइड में यह पूरा स्टीज करके रेडी करेंगे जिस तरह से वह पीस करेंग उसके लिए इस तरह से मैंने एक पीस ली हूँ ये देखें ये मैं डबल फूर्ट की इसका मेजर मिट आपको बता देती हूँ ये देखें इसकी चोड़ाई हमने ली है 6 इंच और इसकी पूरी लंबाई मैंने ली हूँ 30 इंच आप 28 इंच भी ले सकते हैं ये देखें इस तरह से और सबसे पहले उपर ओले हिस्से पे हम निशान लगाएंगे ये देखें इसके सेंटर में है जो 3 इंच पे सबसे पहले इस तरह से निशान लगाएंगे और डाउन करेंगे 5 इंच पे इस तरह से निशान लगाएंगे दूसरे पे भी हम इस तरह से निशान लगा देंगे और यहां दर्मियान में टू पैंट फाइंच पे रखकर फाइंच पे पूरा आना चाहिए इस तरह से निशान लगा देंगे और जो हमने फाइंच पे निशान लगा थे उसी इस तरह से क्रोस करके लाइन करेंगे यह देखें इस तरह से हमने यह लाइन करकें हैं आप यह निए गूलों किनक करेंगे इस तरह सर्फाइट हमने कर लीए हैं और उसके बारा इसके सेट्र पे इसलों के नशान लगा देंगे हम एक फैबॉर अफैबुर के लिए इसमें भी हमने क्लेट किने निशान लगाई थे उस थ्याआफ यस wiele फॉर्ड और सेइसे सब्सक्राइज जो बसता यसे इस तरह से फोल करें भी सबसेपर medicine करेंगे ये दिखेजीवे हमने पूरी गोलाई में स्टीज कर दिये है उपर वाला हिस्था को सब herself करें स्टीज कर लिए थे इस अब दोसरे में एक संटर पॉईंट और और पूरी में में हम इसतर ह इसके भी स्टीज कर देंगे अब हमारी दोनु साइड कि चीछिंग हो गई है आप चाहें तो पाइपिन कर लें उसे ज़्यादा इसकी फिनिशिंग आती है अब इसे हम सीधा करेंगे यह देखें इस तरह से हमने सीधा कर लिए है अब हम जिप इसके अंदर इंसर्ट करेंगे सबसे पहले यह देखो जिप हो गया अब हम सबसे पहले इसे कवर करेंगे अच्छे से यह देखो ही हमने कवर कर लिए हैं और इस तरह से हम पॉक्ट ओन करेंगे यह देखेंगे हमारा बहुत ही खुबसूरत सा बैक बनके रेडियो हुआ है और इसमें काफी कुछ आ जाएगा तो आप ट झाले करेंज कुछ लिए्यद झाल झाल